कर्व हमारे जीवन का कि एक अभिन्न भाग है कर्म सभी करते हैं परन्तु क्या कर्म करने से पूर एक बार विचार करते हैं क्या सोचते हैं कि प्रतेक्रिया की प्रतेक्रिया अवश्य होगी और वो किसी और कर्म किसी और भल को जन देगी ये जुला एक बार जुलाओ तो लोड़ कर अवश्य आएगा उसी प्रकार हमारे कर और उसके फल लोड़ कर आते हैं फल से स्मरण हुआ इस व्रिक्ष के आम बड़े मीठे हैं इस व्रिक्ष को बोने वाले ने कदाचित इसके फल खाने की इच्छा नहीं की होगी यदि की हो भी तो आवश्यक नहीं कि उसने इसके फल खाए हूँ परन्तु मैं खा रहा हूँ वर्षो पहले किसी ने यहां आम बोह यदि वो काटे बोता तो कदाचित वो पाओं में चुपते कभी कभी हमारी पिछली पीड़ी के कर्मों का फल हम खाते और हमारे कर्मों का फल हमारी संतती भुगत्ती है कर्म करते समय फल की चिन्ता करना ना करना यह प्रतिये एक व्यक्ति विशेश का अधिकार है परन्त वो फल बो रहा है या काटे उस पे विचार कर लेना उसका कर्तव्य है च्यूकि मीठा फल मिलेगा या काटों का दंच सहना पड़ेगा ये तो आज आपके बोए पर निर्भर करता है नियती केबल ये निर्धारन करती है कि उसे आप भोगेंगे या आपका भविश्य विवेक और धैर से काम लेजे पांचार नरिश जिसकी पुत्री का मान और सम्मान दाव पर लगा हो कोपिता धैर्य और विवेक से कैसे काम ले सकता है वसुदेव आज आप बीच में नहीं आएंगे वसुदेव आज पांचार नरेश दुरुपत पर एक नहीं अपी तु पांच ब्रहम हत्याओं का पाप लगना निश्चित लेए प्रम महत्या का पाप तो आपके भाग में है ही नहीं पांचार नरेश चुकि आपके समक्ष पुरुवंश के शत्रिय महायोध्धा खड़ेगा अर्धात अर्धात ये पांचार नरेश ये और कोई नहीं परंतु कुंती पुत्र पांडव है तो सबसे आगे खड़े वो धर्म राज युधिष्टर है और जिसने खेल खेल में वरिक्ष उठाकर स्वैमवर में विग्ण डालने वालों का संभार किया वो महाबली भीम है और उनके दो सहायक, नकल और सहदेर और जिसने असाध्य लक्ष भेद कर दुरौपदी को वर वो वही अर्जुन है पांचार लरेश जिसे दमाता के रूप में पाने की आपकी अकांचा थी पधार ये अंग्राज कर्ण मित्र, तुमने मुझे बलाया हाँ जदी तुम भी यही पूछना चाहते हो कि मैंने अस ब्राम्मन योवक को जाने क्यू थी उस ब्राम्मन को छोड़ो मित्र, छोड़ो उस ब्राम्मन को ऐसा शुब होने वाला है कि पांचाली सुहेंबर की तरासिती भूली गया हुमें मैं आज बहुत प्रसन हूँ मित्र, मेरा और तुमारा हम दोनों का स्वपन पून होने वाला है मामा श्री ने ऐसा मार्ग खोजा है जो मुझे दुर्योधन को तुरंथी हस्तनापुर का राजा बना देगा मेरा राज अबिशेख होगा राज अबिशेख उसके पश्चात तुम्हारा बड़े वर्तन का स्वपन भी पूर हो जाएगा मित्र हाँ मित्र परन्तुमा मैं तुम्हें कुछ पताना चाहता हूँ कि मेरे होने वाले समराठ अपनी प्रसन्नता अपने मित्र के साथ बाद में बाटना है पहले अपने पिताश्री से तो मिलकर आओ वो तुम्हारी कबसे प्रतिक्षा कर रहे हैं मित्र मैं अभी आता हूँ जब तक दुर्योधन लोट आए तब तक चॉसर के दो दो हाथ को जाए अविराच कर आप सदार अकेले खेलते हैं गांदार राज हाँ अकेला है खेलता हूँ क्योंकि जो स्वयम के साथ है अकेला खेलता है वो दूसरों को अपने खेल पापासा बनाने में सक्षम होता है कर मैं चॉसर की नहीं उस खेल की बात कर रहा हूँ जो आप अस्तरापुल में खेल रहे हैं खेल तो तुम भी खेल रहे हो, अंगराज करण, जिसका प्रारहम तुमने पांचाल सोयंवर के युद्ध में कर दिया है, है, सत्य और निष्ठा से कोई भी मनुश्य, अपने लक्ष तक नहीं पहुँच सकता, करण, ना, और तुम ये मत भूलना, कि तुम दुर्योधन की कि इसी भी परिस्थिती में साथ देने की प्रतिज्या से बंदे हुए हो करण, क्या कहना चाहते हैं, आप, यही, कि तुम और मैं, केवल हम दोनों ही जानते, कि पांडव अभी जीवित है, और यदि दुर्योधन को सम्राठ बनते देखना चाहते, तो यह सकते, किसी को ग्यात नहीं होना चाहिए, ना, पांचान नरेश पर ब्रह्म हत्या का दोश नहीं लगेगा, किन्तु आप पांचो, आप पांचो दोशी हैं, भर्म्राज, पांचान नरेश के क्रोध का कारण, नीती संगत, और द्रौपदे की पीड़ा भी, यदि कुछ अनीती हुई है, तो आप पांचो से, स्त्री कोई वस्तु नहीं, जिसे बांट लिया चाहे, वो जननी है, वो शक्ती है, वो एक कुल का सम्मान है, जिसे बांटा नहीं जा सकता, सर्वप्रथा, अथ्रौपदी को भीक्षा बताना, सर्वथा अनुचित था, तुमने पांचाली का वरंड किया है, नार्चु, वो कोई भीक्षा नहीं है, वचंत सोच समझ कर मुख से निकाले जाने चाहिए, अनुचित समय पर निकले अनुचित शब्द, ब्रह्मास्त्र से भी अधिक विनाशक सिद्ध होते हैं, माता सदा चाहती है कि उसकी संतान रेम से रहे, परंतु बिना परिस्थिती जाँ चाहिए, बिना परिणाम का आखलन किये, कोई निर्ने सुना देना, घातक सिद्ध होता है, संतान प्रेम में लिया गया अनुचित निर्ने, कभी-कभी श्रिष्टी का चक्र डगमगा देता है बुवश्री, पांडवों से भूल हुई है माना, देवी कुंती से, भूल वश्र वाकदान हुआ है ये भी माना, परंतु वसुदेव, इसमें मेरी पुत्री का क्या दोश, मेरी पुत्री के भविश्य का क्या होगा, ये निर्नय तस्वयम, पांचाली ही ले सकती है पांचाल नरेश, चुकि एक इस्तुरी से उसके भविश्य का, उसका दमपत्या चुनने का अधिकार, उससे कोई नहीं ले सकता, मुझे तुमसे सहान भूती है सकी, परन्तु ये निर्नय, तुम्हे स्वयम ही लेना होगा, मुझे विश्वास है कर, कि तुम ना अपनी प्रतिग्या तोड़ोगे, और ना ही दुर्योधन का स्वप्त। पूर विश्वास, तुम कुछ कह रहे थे, योध्धा की रणनीती की विशय में? एक सच्चा योध्धा, युद्नीती का पालन करता है, वो नाकारण, किसी से युद्ध करता है, और ना किसी का अधिकार छीनता है, परन्तु ये बात आप कैसे समझ सकते हैं, क्योंकि हाथों में पासे रखकर, शडियंत्र रचने वाला, एक सच्चे योध्धा का मन नहीं समझ सकता है, अब मेरी सुन, राजनीती में सच्चा योध्धा वही है, केवल वही है, जो विजई होना जानता है, वो चाहे धनुष्वान से हो, छस्त्रों के संधान से हो, या चाहे मनुष्य की गुद्धी से हो, तो शकुनी को, दुरूबल योध्धा समझने की भूल कर बैठना, अंगराज कर, सिधे पहुं पारा, तुम राज्थ हो गये कर, सक ही, क्यों, किसलिए सखा, आप तो मेरे सखा हैं, और सर्व ग्याता भी, यह यही मेरा प्रारब्द है, फिर क्यों मुझे इस दुविधा नुवज ने दिया आप में, वहारे प्रारब्द का निर्धारन, तुम्हारा चैन करेगा सखी, तो क्या चैन करूं मैं वासुदे, पिताशी ने यक करके एक पुत्री की कामना की थी, जो अर्जुन से विवाह कर सके, और मैंने भी अपने प्रथम श्वास से, यही अनुभव किया है कि, अर्जुन को पाना ही मेरे जीवन का प्रयोजन है, और आपने भी इस प्रयोजन को सिद्ध करने में सही योग दिया, और अब जब ये प्रयोजन सिद्ध हो गया है, तो एक नहीं दुविदा उपस्तित हो गई, एक ऐसे पत्परला खड़ा किया है आपने, समझ ही नहीं आ मार्ग में कभी न कभी ऐसे मोड आते हैं, जब वो संशय में घर जाता है, उस समय तनिक पीछे हटकर परिणाम और उद्देश के विशय में सोचना चाहिए, देखना चाहिए, कि किस मार्ग पर क्या मिलने वाला है, तनिक विचार करो सके, यदि तुम पांचों पांडों स सदा के लिए, मुझे पांच पतियों की पत्नी के रूप में जानेगा, अब मान और उपहास का पर्याय बन जाएगा मेरा जीवन, और यदि तुमने केवल अर्जुन से विवाह किया, तो, तो शेष्चार सन्यास ले लेंगे, और संसार गईगा, कि कि कुल वदू ने ग्रह में प्रवेश करते ही कुल को बाट दिया, और ये विवाही अस्वी कार कर दिया, तो जीवन भार के लिए पिताश्री की दृष्टी जोग जाएगी, उनके मस्तब पर एक कलंक लग जाएगा, प्रत्येक स्तिती में, दुरापदी पर कलंक लगना नि क्या है, उसका उद्देश ही क्या है, उसकी यात्रा, उसका लक्ष ही क्या है, अपने आसपास देखो सके, इस महा सागर को देखो, इन मेघो को देखो, इन व्रिक्षो को देखो, उत्तर मिलेगा सके, तो क्या कहा इस महा साकर ने, इसमें एंवरिक्शन है, यही, कि यदि उद्देश्य से हट जाएं, तो उद्कम भी लांचित होता है, एक बूंद का उद्कम मेघ होता है, और उसका उद्देश्य धारा को सीचना, यदि वो इसे अस्वी कार कर दे, तो मेघ लांचित होगा, नदी का उद्कम परवत है, यदि वो सागर में मिलना अस्वी कार कर दे, तो परवत लांचित होता है, यदि मैंने ये विवा स्वीकार किया, तो कलंक केवल मुझ पर लगेगा यदि मैंने ये विवा अस्वीकार किया, तो मेरा उद्गम और उद्देश दोनों पर कलंक लगेगा तो क्या चुना तुम दे सकी? यही कि यदि मेरा जन इतिहास की दारा को बदलने के लिए हुआ है, तो इतिहास बनना पड़ेगा मुझे कदाजित, इसलिए ही अगनी मेरा उद्गम, क्योंकि जीवन भाद, इसकी ताप्त को सहना है मुझे कंदान으। हुआ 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 है